हेलो एवरीवन, चलिए स्टार्ट करते हैं 25 june 2024 के करंट अफेयर को। इसकी जो पीडीएफ है वो आपको टेलीग्राम ग्रुप में मिलेगी और टेलीग्राम ग्रुप का जो लिंक है वो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहां से आप ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आप वीकली या daily current affairs को एक टेस्ट की फॉर्म में देना चाहते हैं तो हमारी एप्लीकेशन है foundation classes by amit के नाम से, डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दिया गया है, वहां से आप ज्वाइन कर सकते हैं। आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में किसे भारतीय दूरसंचार नियामक प्राधिकरण यानी कि ट्राई के सचिव के रूप में नियुक्त किया गया है? मनोज जैन, राजीव अग्रवाल, अतुल कुमार चौधरी और नेल्सन डिसूजा। और इसका जो आंसर है वो आपको कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना है। चलिए अब स्टार्ट करते हैं आज के जितने भी आपके मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चंस बनते हैं उनको। कूटनीति में अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? तो देखिए यहाँ पे अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के बारे में बात नहीं हो रही है, यहाँ पे बात हो रही है कूटनीति के अंदर, डिप्लोमेसी के अंदर जो अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस है वो कब मनाया जाता है? 22 जून, 23 जून, 24 जून या फिर 25 जून को। तो इसके लिए जो आपका करेक्ट आंसर रहने वाला है वो आंसर आपका सी होगा। 24 जून को डिप्लोमेसी के अंदर अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस आपका मनाया जाता है। आपको अच्छे से याद रखना है। दोनों में आप कंफ्यूज मत होना, ठीक है। एक होता है अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस जो 8 मार्च को मनाते हैं हर साल, लेकिन यहाँ पे अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के बारे में बात नहीं हो रही, कूटनीति के अंदर यानी कि डिप्लोमेसी के अंदर बात हो रही है। तो आपका जो करेक्ट आंसर आएगा 24 जून होगा, याद रखें आप। इंपॉर्टेंट डेज एक बार फटाफट से रिवाइज कर लेते हैं। विश्व दुग्ध दिवस 1 जून को, वैश्विक माता पिता दिवस 1 जून, तेलंगाना राज्य का स्थापना दिवस 2 जून को, विश्व साइकिल दिवस 3 जून, आक्रामकता के शिकार बच्चों का दिवस 4 जून को और विश्व पर्यावरण दिवस आपका 5 जून को। इंपॉर्टेंट थीम है आपका land restoration, desertification and drought resilience. विश्व रूसी भाषा दिवस 6 जून को मनाते हैं। अंतर्राष्ट्रीय लेवल क्रॉसिंग जागरूकता दिवस 6 जून को, विश्व कीट दिवस भी हम 6 जून को मनाते हैं। नेक्स्ट आपका world food safety day most important है, 7 जून को हम मनाते हैं। Theme food safety prepare for the unexpected. अंतर्राष्ट्रीय अभिलेख दिवस या अभिलेखागार दिवस 9 जून को, राष्ट्रीय जड़ी बूटी दिवस 10 जून और अंतर्राष्ट्रीय खेल दिवस हम 11 जून को मनाते हैं, याद रखेंगे आप। विश्व बाल श्रम विरोधी दिवस 12 जून को, इसके लिए थीम क्या है? And child labour now. अंतर्राष्ट्रीय एल्बिनिज्म जागरूकता दिवस 13 जून को, विश्व रक्तदाता दिवस 14 जून को। आपका थीम रहा 20 year of celebrating giving thank you blood donors. विश्व बुजुर्ग दुर्व्यवहार जागरूकता दिवस 15 जून को मनाया जाता है और अंतर्राष्ट्रीय परिवार प्रेषण दिवस 16 जून को मनाते हैं। पितृ दिवस यानी कि फादर्स डे 16 जून, लेकिन आपको याद रखना है जून के तीसरे रविवार को, क्योंकि 2024 में 16 जून को मनाया गया है, लेकिन जरूरी नहीं है कि हर साल 16 जून को ही आए, तो याद रखेंगे आप जून के तीसरे रविवार को मनाते हैं फादर्स डे। हेट स्पीच का मुकाबला करने के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस 18 जून को, theme power of youth to counter and address hate speech. यौन हिंसा के उन्मूलन के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस 19 जून को, विश्व शरणार्थी दिवस 20 जून को मनाते हैं। थीम है आपका एवरीवन is welcome.
अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस 21 जून को, मोस्ट इंपोर्टेंट है आपका, जबकि जो थीम है वो और भी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो थीम आपका रहा yoga for self and society. संयुक्त राष्ट्रीय लोक सेवा दिवस 23 जून को और अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक दिवस भी आपका 23 जून को मनाया जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। हाल ही में यूनेस्को की सूची में भारत का पहला साहित्य शहर कौन बना है? साहित्य शहर यानी कि सिटी ऑफ लिटरेचर, ठीक है, सिटी ऑफ लिटरेचर, साहित्य का शहर कौन बना है? मनाली, जयपुर, कोझिकोड या फिर नवी मुंबई। तो इसके लिए जो आपका करेक्ट आंसर रहने वाला है वो आपका आंसर नंबर सी होगा, कोझिकोड। कहां पे पड़ता है? केरल के अंदर। मनाली कहां पे है? हिमाचल प्रदेश के अंदर है। जयपुर राजस्थान में है और नवी मुंबई कहां पे आपका? महाराष्ट्र में है, आपको अच्छे से पता है। लेकिन आंसर जो आपका बनेगा कोझिकोड केरल बनेगा, ठीक है। तो यूनेस्को ने अपनी सूची में भारत का पहला शहर, साहित्य शहर किसको माना है? कोझिकोड केरल को माना है। किस लिए माना है? इसकी साहित्यिक विरासत और सांस्कृतिक महत्व को देखते हुए इसको माना गया है, ठीक है। और एक नया क्वेश्चन आपके लिए और बन गया है कि अब से हर साल 23 जून को क्या मनाया जाएगा? City of literature day. City of literature day मनाया जाएगा हर साल 23 जून को। तो ये भी आपको अच्छे से याद रखना है। तो कोझिकोड केरल आपका क्या बना है? साहित्य शहर बना है। हाल ही में भारत ने किस देश के लिए ई मेडिकल वीजा जारी करने की घोषणा की है? नेपाल, भूटान, श्रीलंका या फिर बांग्लादेश। तो इसके लिए जो आपका करेक्ट आंसर बनेगा वो आपका आंसर नंबर डी बनेगा, बांग्लादेश। भारत ने बांग्लादेश के लिए ई मेडिकल जो वीजा है वो जारी करने की घोषणा की है और इसके लिए भारत करने क्या वाला है? तो देखिए बांग्लादेश का रांगपुर, बांग्लादेश की रांगपुर जो जगह है, रांगपुर जो जगह है वहां पे नया वाणिज्य दूतावास खोला जाएगा ताकि जो ई मेडिकल वीजा है वो आसानी से उपलब्ध हो जाए, किसी को किसी तरह की कोई भी दिक्कत ना आए, सुगम हो जाए चीजें। तो इस वजह से तो यहाँ पे जो आपका करेक्ट आंसर रहेगा वो आंसर नंबर डी होगा, बांग्लादेश। ये आप देख सकते हैं बांग्लादेश और आपका भारत के पीएम, याद रख सकते हैं आप। हाल ही में नाडा ने डोपिंग रोधी नियम के उल्लंघन के लिए किस खिलाड़ी को फिर से निलंबित कर दिया है? तो देखिए नाडा, नाडा की फुल फॉर्म क्या होती है? National anti doping agency, national anti doping agency. तो इसने किस खिलाड़ी को फिर से निलंबित कर दिया? तो एक्चुअल में जो ये खिलाड़ी हैं इनसे इनका यूरिन का नमूना मांगा गया था टेस्ट के लिए, तो इन्होंने देने से मना कर दिया था, तो इसलिए इनको फिर से निलंबित कर दिया गया है। तो इनका नाम पूछा गया है, गीता फोगाट, बजरंग पुनिया, साक्षी मलिक या फिर सुशील कुमार। तो यहां पे जो आपका करेक्ट आंसर रहेगा आंसर नंबर आपका बी हो जाएगा, बजरंग पुनिया। आप याद रख सकते हैं इन्होंने ओलंपिक के अंदर कांस्य पदक भी आपका जीता हुआ है इनका, ठीक है, ये भी आप याद रख सकते हैं। बाकी और भी अगर आप याद रखना चाहें तो सबसे इंपॉर्टेंट लास्ट में सम्मान और पुरस्कार के अंदर कि राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार इन्हें 2019 के अंदर मिला था और पद्मश्री भी इन्हें कब मिला था? 2019 के अंदर मिला था। एशियाई खेल जो 2018 में हुए थे जकार्ता के अंदर, वहां पे इन्होंने स्वर्ण पदक जीता था, ठीक है। जो आपके कॉमनवेल्थ गेम हुए थे 2018 में, वहां पे गोल्ड कोस्ट, और 2022 बर्मिंघम में जो कॉमनवेल्थ हुए थे वहां पे इन्होंने स्वर्ण पदक ही जीता था। तो ये चीजें आप इनके बारे में याद रख सकते हैं।
हाल ही में साधन के अध्यक्ष कौन चुने गए हैं? राजीव जैन, सुबोध कुमार, प्रदीप त्रिपाठी या फिर पॉल थॉमस। तो यहां पे जो आपका करेक्ट आंसर रहने वाला है वो आंसर नंबर आपका डी होगा, पॉल थॉमस। और फिलहाल में ये एक्चुअल में है क्या, तो ESAF जो स्मॉल फाइनेंस बैंक है उसके MD और CEO है। तो अब इन्हें साधन का अध्यक्ष भी चुन लिया गया है। अब ये साधन क्या है, तो ये माइक्रो फाइनेंस और इंपैक्ट फाइनेंस जो संस्थान होती हैं उनका एक संघ होता है साधन, साधन, ठीक है। तो इसका इन्हें अध्यक्ष चुना गया है। आपको इतना ही इनके बारे में याद रखना है। नाम क्या है? Paul Thomas। साथ में क्या याद रखोगे कि धनलक्ष्मी बैंक के प्रबंध निदेशक MD कौन बने हैं? अजीत कुमार के बने हैं। पेटीएम के गैर कार्यकारी स्वतंत्र निदेशक कौन बने हैं? राजीव अग्रवाल। और भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड के अध्यक्ष व MD Manoj Jain बने हैं। और लोकसभा के प्रोटेम स्पीकर के रूप में नियुक्त कौन हुए हैं? आपके भर्तृहरि महताब। और military institute of technology Pune के कमांडेंट के रूप में किसने पदभार संभाला है? तो रियर एडमिरल नेल्सन डिसूजा ने। सारे नाम आपको अच्छे से याद रखने हैं। श्री अयन्ना पात्रुडू हाल ही में किस राज्य की विधानसभा के अध्यक्ष बने हैं? ऑप्शंस आपके ओडिशा, छत्तीसगढ़, आंध्र प्रदेश या फिर केरल। तो यहां पे जो आपका करेक्ट आंसर रहने वाला है वो आपका आंसर नंबर सी होगा। ये आंध्र प्रदेश की जो विधानसभा है उसके बने हैं क्या अध्यक्ष, सी अयन्ना पात्रुडू। आप इनकी इमेज देख सकते हैं। साथ में अभी हमने जस्ट पहले ही किया था क्वेश्चन कि अरुणाचल प्रदेश के विधानसभा अध्यक्ष कौन बने हैं? तेसम पोंगटे बने हैं। उड़ीसा हमने शायद कल या परसों ही किया था कि उड़ीसा की जो विधानसभा है उसके अध्यक्ष कौन बनी है? सुरमा पाढ़ी बनी है। तो ये भी आप एक्स्ट्रा में याद रखें। हाल ही में एनटीए के नए अध्यक्ष कौन बनाए गए हैं? अब एनटीए के बारे में आपको अच्छे से पता है, नेशनल आपकी टेस्टिंग जो एजेंसी होती है, अभी काफी चर्चा में है। नीट का जो एग्जाम हुआ, यूजीसी का जो एग्जाम हुआ, तो दोनों आपके लीक हुए, तो उन सब चीजों को लेकर चर्चा में बनी हुई है। तो इसके जो नए अध्यक्ष कौन बनाए गए हैं? सुभाष कुमार सिंह, प्रदीप सिंह खरोला, महेश जैन या फिर कुमार सौरभ। तो देखिए पुराने जो थे, अभी फिलहाल में जो थे वो सुभाष कुमार सिंह थे, तो इनको हटा दिया गया है अपने पद से। और इसके बाद जो अभी बने हैं नए वो प्रदीप सिंह खरोला बने हैं। कौन बने हैं? प्रदीप सिंह खरोला। तो जो करेक्ट आपका आंसर बनेगा आंसर नंबर बी होगा। और ये है आपके प्रदीप सिंह खरोला जो एक आईएएस अधिकारी हैं, ठीक है, याद रखें आप। हाल ही में किस एयरपोर्ट पर एफटीआई टीटीपी सिस्टम शुरू किया गया है? अब ये है क्या एफटीआई टीटी सिस्टम, टीटीपी? तो एफटीआई टीटीपी की फुल फॉर्म है fast track immigration trusted traveller programme. आप याद रखें इसकी फुल फॉर्म भी, fast track immigration trusted traveller programme, ठीक है। तो कहां पे किया गया है? मुंबई एयरपोर्ट पे, कोलकाता एयरपोर्ट पे, वाराणसी एयरपोर्ट पे और दिल्ली एयरपोर्ट पे। तो इसका जो करेक्ट आपका आंसर बनेगा आंसर नंबर आपका डी होगा, दिल्ली एयरपोर्ट पे। तो एक्चुअली में जब देखिए, जब आप एयरपोर्ट पे जाते हैं तो जो आपका इमिग्रेशन होता है, जो आपकी टिकट चेक होती है, तो उन चीज़ों में काफ़ी समय लग जाता है। तो इसको कम करने के लिए अंतर्राष्ट्रीय जो यात्री होते हैं उनको तेज, सुगम और सुरक्षित इमिग्रेशन मंजूरी के लिए इसको डिजाइन किया गया है। और किसने इसका उद्घाटन किया? तो श्री अमित शाह ने।
जो आपका टर्मिनल 3 है इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट का, तो वहां पे इसका उद्घाटन किया। ये भी आप इसके बारे में याद रख सकते हैं। आप इमेज के अंदर देख सकते हैं अमित शाह जी, ठीक है। तो यही आपको इसके बारे में याद रखनी है, फुल फॉर्म याद रखें आप। हाल ही में UNCTAD द्वारा 2023 में भारत में FDI में कितने प्रतिशत गिरावट दर्ज की गई है? ऑप्शंस हैं 15%, 30%, 37% या फिर 43%। तो यहां पे जो आपका करेक्ट आंसर रहेगा, आंसर नंबर आपका डी होगा। 43% की गिरावट जो है उसको दर्ज किया गया। और जो भारत है उसका स्थान गिरकर कितना गया? 15वें स्थान पर। यानी भारत का जो स्थान है FDI के अंदर वो 15वां स्थान आपका हो गया है। 43% आपका डाउन हो गया है 2022 की तुलना के अंदर। किसकी तुलना में? 2022 की तुलना में। और अगर आपको याद हो, हमने अभी कुछ दिन पहले भी किया था कि FDI सबसे ज्यादा कहां से आती है, तो सबसे ज्यादा आती है आपकी सिंगापुर से। तो ये भी आप अच्छे से याद रख सकते हैं, सबसे ज्यादा कहां से आती है? सिंगापुर से आती है, याद रखेंगे आप। FDI, foreign direct investment. हाल ही में नई दिल्ली में GST परिषद की कौन सी बैठक हुई है? 52वीं, 53वीं, 54वीं या फिर 55वीं? तो इसका जो करेक्ट आपका आंसर रहेगा, आंसर नंबर आपका बी हो जाएगा। अभी अभी 53वीं जो आपकी बैठक हुई है ना GST की, वो आपकी हुई है। आप देख सकते हैं निर्मला सीतारमन जी जो आपकी फाइनेंस मिनिस्टर हैं, वित्त मंत्री हैं, ठीक है, याद रखेंगे आप। ये आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे आज के। अब हम फटाफट से जो आपका रिवीजन है उसको देख लेते हैं। देखिए चीज़ों को जितनी बार रिवाइज करोगे उतना ही माइंड में आप रिटेन रख पाओगे, ठीक है। तो प्लीज़ आप वीडियो को बार बार देखा कीजिए, चीज़ों को बार बार रिवाइज कीजिए ताकि आपको अलग से किसी भी एग्जाम के लिए करंट अफेयर पढ़नी ना पड़े, सब चीज़ आपकी ऑलरेडी रेडी रहे। और डेली आपको ज़्यादा नहीं, सिर्फ और सिर्फ 10 से 15 मिनट ही देने हैं। तो चलिए अब रिविजन को स्टार्ट करते हैं। हाल ही में भारत और किस देश ने समुद्री बचाव समन्वय केंद्र शुरू किया है? तो श्रीलंका ने। हाल ही में किसे भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड के अध्यक्ष व MD के रूप में नियुक्त किया गया है? मनोज जैन को। हाल ही में BSNL के निदेशक कौन बने हैं? सुधाकर राव बने हैं। और लोकसभा के प्रोटेम स्पीकर के रूप में नियुक्त हुए हैं Bharthari Mahtab. Military institute of technology Pune के कमांडेंट के रूप में पदभार किसने संभाला है? तो रियर एडमिरल नेल्सन डिसूजा ने। और डोनाल्ड सदरलैंड का हाल ही में निधन हो गया, किस क्षेत्र से संबंधित थे? तो ये अभिनेता है। हाल ही में कौन सा देश दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा घरेलू एयरलाइन बाजार बन गया है? तो भारत बन गया है। अटल पेंशन योजना APY के कार्यान्वयन के लिए किस बैंक को राष्ट्रीय पुरस्कार मिला है? अटल पेंशन योजना के कार्यान्वयन के लिए मिला है तो कर्नाटक विकास ग्रामीण बैंक को। हाल ही में किस राज्य के वधावन में एक प्रमुख बंदरगाह के विकास को मंजूरी दी गई है? महाराष्ट्र के अंदर। और हाल ही में डेविड जॉनसन का निधन हो गया, किस क्षेत्र से संबंधित थे? क्रिकेट। हाल ही में कौन इंडियन रग्बी टीम के कोच बने हैं? तो वैशाली सेरवे बने हैं। आपकी जो पुरुष की टीम हो या फिर महिलाओं की टीम हो, दोनों के ही कोच बने हैं वैशाली सार्वे रग्बी टीम के, याद रखना है आपको, ठीक है।
हाल ही में किसे भारतीय दूरसंचार नियामक प्राधिकरण ट्राई के सचिव के रूप में नियुक्त किया गया है? तो अतुल कुमार चौधरी को। और हाल ही में राष्ट्रीय योग ओलंपियाड का आयोजन कहां पर हुआ? मैसूर, कर्नाटक के अंदर। और हाल ही में कहां पोसोन पोया दिवस मनाया गया? श्रीलंका में मनाया गया। और किस देश ने ईरान के IRGC Islamic Revolutionary Guard Corps को आतंकवादी संगठन घोषित किया है? तो कनाडा ने। और Directorate General of Civil Aviation DGCA ने विमानन क्षेत्र में महिलाओं का प्रतिनिधित्व कितने प्रतिशत बढ़ाने का परामर्श जारी किया है? तो 25%। और हाल ही में इस देश ने यानी कि किस देश ने अप्रवासियों को नागरिकता देने के लिए नए प्लान की घोषणा की है? तो अमेरिका ने की है। और हाल ही में पी थंकप्पन नायर का निधन हो गया, किस क्षेत्र से संबंधित थे? ये एक इतिहासकार थे। और हाल ही में वीवो ने कहां पर भारत का सबसे बड़ा फोन विनिर्माण सेंटर खोलने की घोषणा की है? ग्रेटर नोएडा में की है। और हाल ही में किस देश का परमाणु शस्त्रागार बढ़कर भारत से 3 गुना हो गया है? तो चीन का हो गया है। तो ये आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे, ये आपका रिवीजन क्लास थी। तो अच्छे से डेली चीज़ों को आप देखा कीजिए। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।